तिरोंज स्टेम हरशल चौधवी को हाई कोट से 14 अगस को आदेश मिला है कि ग्राम बरबट पूर की जमीन खाली करवा कर भूमी स्वामी हरकुर बाई पतनी गंबीर सिंग को सौब दी जाए वरना उन पर कोट की अवमानना का केश लाय जाएगा इसके साथ ही स्टेम को 4 सितंबर तक मामले में करवाई कर हाई कोट में अपना जवाब पेश करना है इस गाउ में 35 परिवार आदिवासी सहर्या निवास करते हैं अब उनके सामने गाउ छोडने का संकटा खड़ा हुआ है हाई कोट का आदेश मिलने के बाद दो बार स्टेम और दो बार तहसीरदार प्रजबती और हलका पटवारी गाउ जाकर ग्रामीडों को समझाने का प्रयास कर चुके हैं प्रशासन सभी ग्रामीड परिवारों को उनकी नाम की जमीनों और पटों पर पिया मवास स्वीक्वित करने की बाद भी कर रहा है लेकिन गाउ वाले ज समय से कुछ लोग बसे हुए थे भूमी स्वामी को उस समय जानकारी में नहीं था कि वो नंबर उसके हैं इसलिए वो बसाहट हो गई जैसे उसको ग्याद हुआ उसने सीमांकन करवाया और सीमांकन के बाद जब उसकी भूमी उसको समझ में आई तो उसने धारा 250 का केस किया और उसके पक्षमे नेने वहता सिलार नयाले से अलही में जुलाई में उसने जुलाई 24 में कंटेंट पेटिशन भी फाइल किया है धूमी स्वामी ने कि उसको अभी तक कब्जा नहीं दिलाया गया तो हाई कोट का जो नेना है उसका पालन तो हमें किसी भी प्रिकातरवान है शर्षन और भी जो योजनाओं का लाब उन लोगों को दिलवा सकता है वो दिलवार है जहां से आम चाहिए भाई या भगा जा रहा है कि जहां से घर खाली करो हैं हम भूत सालों से बसे हमारी तीन पीड़ी बीद गए हैं हमने बहुत केस लगा लड़े सरूंज गाई ग जीत लाएं हैं पाईसों के भार गड़डाल पटवारी है तो बिन अभी पैसा देतां भी अब गरीपां का पाईसा धारी जो यह ना हमारे बच्चे ना आदमी कोई भी घर नहीं आते वह बिनने सुकी गाज पटक देए मां सुकोई गेड़डाल पटवारी कोई जाके रह गर खाली कि करो जो खर आब बाता दूर बाचिरी हैंगे जरा जरा सूरे भी डर्या नाराइट कोई सुनाए नहीं है हमारी मताज घरदवार माते बना लेते हैं तो बेबी हमें कोई गरदाल पटवारी है पैसा भी नदे नदे कॉन भागा रहा है हमें कोई भागारा है का लएव भाग जाओ। जहाँ से अमरे मुलों किता लीया जाँ हाँ, किती है भाग, हमॉठी के घर नही बना अंदेर हाँ, घर गर रहें हम रे, डौरबाची रूH कितिया लीया जाँ हाँ ही हमॉठी मेडेशा हैँ लेड़ा हमके थाँ नहीं जा रहा है साब हम तो जहीं मार जाए हम तौछ में नहीं जाए हम पहला है जोड़ से छुड़ी यह को लिए फ़ लादा मका दिये सुजय मार जाए हम